आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ghiya ki sarso wali sabji, जो बहुत ही कम मसाले में बनेगी और बहुत टेस्टी बनके तैयार होती है। एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। एकदम गांव वाले स्टाइल से बनाना बताऊंगी कैसे बनाने हैं। सिलबट्टे पे मसाला पीस के ये बनेगा, बहुत टेस्टी बनता है, मसाला भी काफ़ी चटपटा है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको समझ आ सके कि ये ghiya ki sabji आप सरसों वाली कैसे बना सकते हैं। बहुत ही इजी स्टेप है और बहुत ही चटपटी बन के तैयार होती है। ये देखिए जैसे दिख रहा है, और बहुत ही कम मसाले में बन के तैयार हुआ है। ऐसा नहीं इसमें खूब सारे मसाले पड़े हैं या खूब सारा तेल पड़ा है, बहुत सिंपल रेसिपी है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको सर्व किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे देखिए एक किलो यहाँ पे घिया लिया हुआ है और घिया को अब यहाँ पे हम छील लेते हैं। तो मैं पहले एक घिया को छील लेती हूँ, उसके बाद मैं दोनों घिया को साथ में कट कर लूँगी। यहाँ पे घिया देखिए छील लेते हैं फटाफट से। ये देखिए आपको पतला लंबा घिया ऐसे लेना है, कच्चा घिया लेना है, तब आपकी सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनेगी। तो यहाँ पे ये देखिए घिया को मैं छील रही हूँ और छीलने के बाद फिर इसको मैं कट कर लूँगी और कट करने के बाद फिर मैं सब्ज़ी को धोऊँगी। तो यहाँ पे देखिए घिया मैंने छील लिया है और यहाँ पे छिलके हटा देते हैं। तो बस यहाँ पे देखिए इसका हम अपर और लोअर पार्ट को कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से कट कर लेते हैं, हटा लेते हैं। और घिया एकदम कच्चा है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए मैं इस तरीके से कुछ पार्ट्स में इसको डिवाइड कर ले रही हूँ और यहाँ पे देखिए बीच में से कट करके इसके हमें मोटे-मोटे चंक्स करने हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा मोटे भी नहीं और बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से यहाँ पे मैं इसको कट कर रही हूँ। तो सारे घिया को इसी तरह से काट के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनके तैयार होएगी और ये खाने में बहुत चटपटी और टेस्टी लगती है, बिल्कुल कम मसाले में। ये देखिए सारा घिया मैंने यहाँ पे काट के धो लिया है। मसाला तैयार करते हैं। सात से आठ लहसुन लिया है, इसमें मैं डालूंगी अब सूखी लाल मिर्च, तो पाँच से छः सूखी लाल मिर्च है और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने सरसों लिया है, यानी Mustard-bas लिया है। अब यहाँ पे इसको हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको सिलबट्टे पे पीस रही हूँ। सिलबट्टे पे पीस के जो सब्ज़ी बनती है ना, तो बहुत ही टेस्टी और बहुत बढ़िया बनती है, क्योंकि सिलबट्टे पे जो मसाला पिसता है ना, वो धीमे धीमे और एकदम गर्म होके नहीं पिसता है। तो यहाँ पे इसका मकसद ही मेरे को ये है कि जो सब्ज़ी है हमारी बहुत टेस्टी बन सके, क्योंकि अक्सर जो है घिया बच्चे खाते नहीं हैं। इस तरह से बच्चों को बना के खिलाइए तो ज़रूर खाएंगे और बहुत ही मज़े से खाएंगे। तो यहाँ मसाला पीस के मैं तैयार कर रही हूँ। देखिए तो मेरा जो सिलबट्टा है ना, बट्टा जो है वो चिकना हो गया है, तो मुझे ये नहीं पता कि कहाँ से ये इसको छिलवाएं। तो अगर आपको किसी को पता हो कि अगर ऑनलाइन कोई सिलबट्टा छीलता हो तो वो मेरे को ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है और इसको अब मैं कटोरी में रख लेती हूँ। और ध्यान से करिएगा क्योंकि इसमें लाल मिर्ची भी थी तो हाथ पर हाथ जो है मुंह पे मत लगाइएगा, आँख वगैरह मुंह पे। हाथ धोने के बाद भी जो है मिर्ची का जो है असर रह जाता है, तो अच्छे से हाथ को साबुन से धो लीजिए, उसके बाद फिर आगे का काम करिए। देखिए मसाला तो यहाँ मैंने इस पर उठा लिया है सारा, एक छोटी सी कटोरी में इसको साइड में रखते हैं। अब कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, इसी के साथ आधा चम्मच जीरा। इसमें सरसों का तेल बहुत बढ़िया लगता है इस सब्ज़ी में। अब यहाँ पे जो घिया हमने काट के रखा था वो सारा इसमें जाएगा और इसको हम थोड़ी देर भुनेंगे अब। तो यहाँ पे मैं इसको हाई फ्लेम पे थोड़ी देर भून रही हूँ और देख सकते हैं सब्ज़ी कितनी बढ़िया दिखने में लग रही है ना। तो यहाँ पे अच्छे से थोड़ी देर मैंने इसको भून रही हूँ। थोड़ा सा इस पर देखिए सब्ज़ी थोड़ी सी जो है वो कम हो गई है, तो इसी तरीके से मैंने इसको थोड़ी देर भुना है। अब हाई फ्लेम पे भुना है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दो टमाटर, तो दो लाल लाल टमाटर मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसी के साथ जो हमने मसाला पीसा था ना, वो पिसा मसाला इसमें डाल देते हैं। और यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल देंगे और नमक डालेंगे। तो बस यहाँ पे यही मसाला डलेगा और कोई मसाला नहीं है। देखा, बहुत कम मसाले में बहुत ही बढ़िया और चटपटी सब्जी बनके तैयार होती है ये घिया की। तो इस तरह से मैंने मसाले को यहाँ पे अच्छे से मिक्स किया, ये देखिए। और इसको अब मैं ना ढक के पकने दूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी जो मसाले में कट था ना, जो कटोरी में जिसमें, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के मसाला अच्छे से निकाल लिया और ढक के अब इसको पकने दूँगी मैं। तो मैं यहाँ पे इसको छः से सात मिनट बाद देख रही हूँ। देखिए थोड़ा सा पानी भी रिलीज़ हो गया है और घिए का थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है, लेकिन अभी घिया ना यहाँ पे अच्छे से गला नहीं है, तो इसको मैं थोड़ा सा और भूनूंगी। मैंने आपको बीच में दिखाया कि देखिए अब इस पर मैं क्या कर रही हूँ, आधा चम्मच ना चिकन मसाला डाल रही हूँ, इससे फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाएगा। बस यही डालना है। अगर आप चिकन मसाला नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे मैंने इसको देखिए दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लिया है और सब्जी को फिर से हम ढक के पकाएंगे। देखिए अभी घिया जो है ना गला नहीं है, देखिए इसको काट रही हूँ तो मैं कट नहीं रहा है बहुत ईज़िली। तो ये थोड़ी देर और पकेगा, अभी ये छः से सात मिनट और पकेगा लो फ्लेम पे। बीच में आपको चेक भी करते रहना है बीच बीच में कि आपका घिया कहीं जल तो नहीं रहा। और देखिए कितना पानी रिलीज़ हो चुका है, तेल भी ऊपर आ गया है, यानी सब्जी जो हमारी बनके तैयार है। देखिए कितनी बढ़िया सब्जी बनके तैयार हुई है। घिया भी हमारे यहाँ पे अच्छे से गल गया। देखिए घिया आपको दिखा देती हूँ कट करके, देखिए बहुत इजीली कट हो गया है। आजकल जो घिया मार्केट में आता है उसमें बिल्कुल भी वो गलता नहीं है, पानी नहीं छोड़ता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, घिया कच्चा लेके आएँ, बढ़िया लेके आएँ, फ्रेश लेके आएँ। सब्जी बन के तैयार है और इसको मैं यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। देखिए कितनी बढ़िया सब्जी बन के तैयार हुई है। इसको रोटी दाल चावल के साथ आप सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye.